भारत सरकार ने ये घोषणा कर दी है कि अब 18 साल से 44 साल तक के सभी लोगों को vaccine लगाने की जवाबदारी राज्य सरकारों की है। वो कहीं से भी vaccine खरीदें, कितने में भी खरीदें। अब केंद्र सरकार सिर्फ 45 से ऊपर के लोगों की vaccine की बात करेगा। अब ये vaccine भारत में उपलब्ध है या फिर विदेशों में उपलब्ध है, अब सारे निर्णय राज्य सरकारों को लेने हैं। इसमें केंद्र सरकार ने किसी आर्थिक मदद की भी बात नहीं की है। तो भारत में vaccine की कमी हो गई है। भारत में vaccine बनाने वाली दो कंपनियां हैं, bharat biotech की कोवैक्सीन और सीरम इंस्टीट्यूट पूना की कोविशील्ड। क्या केंद्र सरकार सभी को vaccine नहीं दे सकती थी? हम आपको बता दें कि भारत ने विश्व को के अलग-अलग देशों को 60 मिलियन vaccine के डोज एक्सपोर्ट किए हैं। भारत विश्व में बहुत बड़ी मात्रा में ऑक्सीजन एक्सपोर्ट कर रहा था, दवाइयाँ एक्सपोर्ट कर रहा था, जो कि कोरोना के लिए बहुत ज़रूरी थी। एक्सपर्ट बार-बार कह रहे थे कि कोरोना की दूसरी लहर आएगी, कोरोना की तीसरी लहर आएगी, लेकिन किसी भी एक्सपर्ट की बात न सुनते हुए हमारे प्रधानमंत्री ने लगभग ये घोषणा कर दी कि हमने कोरोना पर विजय पाली है। Vaccine मैत्री प्रोग्राम के अंतर्गत करीब 66 मिलियन यानी कि 6 करोड़ 60 लाख vaccine के डोज उन्होंने एक्सपोर्ट कर दिए। ये डोज भारत के अलग-अलग राज्यों को vaccine देने के लिए इस्तेमाल किए जा सकते थे। अभी कुछ दिन पहले प्रधानमंत्री बांग्लादेश की यात्रा किए, उपहार के रूप में vaccine बांग्लादेश को देकर आए। बंगाल का चुनाव चल रहा था, अगर वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मैत्री करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं है, लेकिन भारत के सभी जनता को vaccine देना सबसे पहला कर्तव्य हमारे देश के प्रधानमंत्री का था। लेकिन जब उन्हें मालूम था कि कितने vaccine की जरूरत है, उन्हें मालूम था भारत की पॉपुलेशन कितनी है, उन्हें मालूम था सेकेंड वेव आए या नहीं आए, हमें vaccine सबको देनी है, vaccine का प्रोग्राम शुरू हो गया था, ये सब पता होते हुए भी भारत में vaccine की कमी है ये भी मालूम होते हुए भी विदेशों में क्यों भेज दिए? ये सवाल का जवाब प्रधानमंत्री को देना होगा। आज वो कह रहे हैं कि राज्यों ने अपना अरेंजमेंट खुद कर ले, vaccine के इंपोर्ट को उन्होंने मंजूरी दे दी है, यानी अब सरकार, राज्य सरकारें दर दर भटकेंगी, राज्य सरकारें विश्व में ग्लोबल टेंडर निकालेंगी, राज्य सरकारें देश में जो दो कंपनियां हैं वो कंपनियों को मुंह मांगी कीमत देंगी, फिर भी उनके पास पूरे vaccine नहीं है। ये हालत पहुंचाने के लिए हमारे प्रधानमंत्री सीधे जवाबदार हैं। हमें मालूम था, इस देश को मालूम था कि हमारी जनसंख्या कितनी है और हमें वैक, कितने vaccine की ज़रूरत है और आज हमारे देश में कितने उपलब्ध हैं। ये सारा गणित मालूम होने के बावजूद भी उन्होंने vaccine विदेशों को क्यों भेज दी? अंतर्राष्ट्रीय मंच पर उन्होंने अपनी बहुत तारीफों के पुल बांधने लगे, लेकिन भारत के लोगों को उन्होंने इसी तरह से छोड़ दिया। और एक बात महत्वपूर्ण है कि विश्व मंच पर हमारे प्रधानमंत्री कहते हैं कि vaccine पे से पेटेंट हटा देना चाहिए और vaccine सबको उपलब्ध होनी चाहिए और सभी लोग vaccine बनाएं। ये बात बहुत अच्छी है। प्रधानमंत्री जी, अंतर्राष्ट्रीय मंच पर किसी देश ने आपकी बात मानी है या नहीं मानी है, आप अपने देश में दो कंपनियां हैं, bharat biotech और सीरम इंस्टीट्यूट, उन दोनों के पेटेंट राइट को रद्द कर दीजिए और पूरे विश्व को बोल दीजिए जो भी ये vaccine बनाना चाहता है उन सभी को लाइसेंस दे दिए जाएंगे। दुनिया के सारे लोग ये vaccine बनाएं, देश और दुनिया में कोई कमी नहीं रहे। तब जाकर भारत का नाम पूरी दुनिया में होगा, प्रधानमंत्री का नाम पूरी पूरी दुनिया में होगा। वो आज क्यों नहीं घोषणा करते हैं? क्यों सिर्फ दो लोगों तक उसको सीमित रखा गया है और लोगों को लाइसेंस क्यों नहीं दिया जा रहा है? क्या प्रधानमंत्री इन दोनों कंपनियों के आर्थिक हितों को ध्यान में रखते हुए ये कर रहे हैं कि उन, उनका पेटेंट लेकर सबको vaccine बनाने का लाइसेंस नहीं दे रहे हैं? उनको ये जवाब देना पड़ेगा। फिर हमारे प्रधानमंत्री जी तो कह दिया एक मई से सभी को vaccine दिया जाएगा, तो आप क्यों नहीं देते हैं? किस राज्य की तैयारी है, किस राज्य के पास कितना पैसा है, आप वो देखते क्यों नहीं है? आपने बिहार के चुनाव में कह दिया कि सबको फ्री vaccine मिलेगा, तो फ्री vaccine क्यों नहीं दिया जा रहा है? अब ऐसा हो गया है कि जो ताकतवर है उसी को vaccine मिलेगा, जो कमजोर है उसको vaccine नहीं मिलेगा। यानी जो ताकतवर है वो अपने जीवन की रक्षा कर सकता है और जो कमजोर है वो अपने जीवन की रक्षा नहीं कर सकता। संविधान में दिए हुए आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ का कहाँ गया? ये संकट की घड़ी में ये प्रधानमंत्री पूंजीपतियों पर थोड़ा सा टैक्स लगाकर ये सभी के लिए मुफ्त में vaccine की सुविधा क्यों नहीं दे रहे? अब ये परिस्थिति आ जाएगी, प्राइवेट हॉस्पिटल किसी भी कीमत पर vaccine खरीदकर सबसे पहले जो उपलब्ध vaccine है वो सबसे पहले महंगी कीमत पर वो प्राइवेट हॉस्पिटल में पहुंच जाएंगे और वहां पर जिनके पास पैसा है वो कोई भी कीमत देकर वो vaccine लगा लेगा और गरीब के लिए कोई vaccine नहीं रहेगा। अब महाराष्ट्र सरकार ने भी पहले घोषणा की कि हम सबको vaccine देंगे, कि हम फ्री में vaccine दे देंगे, लेकिन हमारे पास तो उतना पैसा नहीं है, हमारे पास उतना vaccine नहीं है, तो हम एक महीने बाद देखेंगे, लेकिन प्राइवेट हॉस्पिटलों को vaccine लगाने की छूट होगी। तो अभी गरीब आदमी भी महंगी से महंगी vaccine लगाने के लिए प्राइवेट हॉस्पिटल में लाइन लगाएगा और वहाँ पर उनका शोषण होगा। वहाँ पर vaccine के दामों की बोली लगेगी, जो सबसे ज़्यादा पैसा देगा उसको सबसे पहले vaccine मिलेगा। पूरे देश में ये ऐसी हालत करने वाले हैं। तो प्रधानमंत्री जी, आप पूरे विश्व के स्वास्थ्य की कामना करते हैं, भारत के लोगों को, भारत के गरीबों के स्वास्थ्य की कामना कब करोगे? प्रधानमंत्री जी, आप इतने ही दूरदृष्टि रखते हो। कोरोना की जो विपत्ति आई है वो करीब डेढ़ साल से हमारे ऊपर है। आपको ये सवालों का जवाब देना पड़ेगा कि आपने इतना ऑक्सीजन का स्टॉक बना के रखा, क्योंकि कोरोना के मामले में सबसे महत्वपूर्ण जो जरूरत पड़ती है वो ऑक्सीजन की पड़ती है। कितने वेंटिलेटर का आपने स्टॉक बनाकर रखा, आपने कितने नए हॉस्पिटल बनाए, आपने कितने नए बेड की व्यवस्था की। जो भी व्यवस्था थोड़ी बहुत हुई है वो राज्य सरकारों ने की है, केंद्र सरकार ने क्या किया है? पूरे विश्व को दवा बांटने वाले आज यहां पर दवाओं की कमी पड़ी हुई है, द-, दवाओं का ब्लैकमेलिंग हो रहा है, और आप कहां हो? आप तो बंगाल के चुनाव में चुनाव सभाएं करने में आप लगे हुए थे, आपके गृह मंत्री चुनाव सभाएं करने में लगे हुए थे, जो सभा में लोग आ रहे थे उनको मास्क नहीं था। तो आप पूरी तरह से जिम्मेदार हैं और आपको अपने पद पर रहने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है। लेकिन नैतिकता तो आप में है नहीं, तो आप भारत को इस मरने की परिस्थिति में आप छोड़ दिया है आपने। जनता जो आज मर रही है, narendra modi से वो सवाल पूछे, हमारा vaccine कहाँ है? हमारा vaccine विदेशों को क्यों भेजा गया? हमारे vaccine को सभी को बनाने का लाइसेंस क्यों नहीं दिया जा रहा है? ये सवाल पूछना जरूरी है। आपने किससे पूछा था कि हमारे देश के vaccine आप पूरी दुनिया को बांटते फिरे? इसके लिए भारत की जनता आपको जरूर सबक सिखाएगी। देखते रहिए Janta Ka Aaina। ये वीडियो आपको कैसा लगा, इस विषय में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। हम आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाते रहेंगे। ये हमारे कामों को मदद करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन बटन ज़रूर दबाइए और आप आर्थिक मदद Janta Ka Aaina को कर सकते हैं।